गाइस करीब करीब धाई बद रहे हैं और अभी हमको एक ट्रेड मिला है काफी options में काफी high moment से लिए लगता है यह trade ले लेना चाहिए 37600 का CE हमने लिया है आप देख सकते हैं ठीक है चार्ट पे आप देख लो अभी ठोड़ा उपर जा चुक है हमारे cost price से 75 से 80 की range में लेने क को बोला था और moment काफी quick है काफी लोग ने शायद entry मिस भी कर दियोगी तो 80 से 87 के range में भी ले सकते हैं मैंने ऐसा बोला हुआ है उनको ठीक है तो target आपके सामने दिया है मैंने 30 से 35 points अब का वो ले सकते हैं मैं draw करके आपको दिखा देता हूं कि यह है entry हमारी ठीक है और नी 30 से 35 points का target दिया है यहाई लेकिन यहाँ पे काफी बड़ा target बन रहा है तो I guess मुझे उनको यह भी कहा ही देना चाहिए कि मलब जो लोग वेट करना चाहिए वो कर सकते हैं मैं कहा देता हूं शाया देसा करता हूँ तो guys यह मैं उनको message कर रहा था कि अगर वो चाहे तो वेट कर सकते हैं 129 और नहीं चाहे तो 30 से 35 points लेके exit भी कर सकते हैं कुछ moment आती है तो मैं update करता हूँ guys थोड़ा बहुत टाइम लिया इसने बट बैंक निफ्टी के चार्ट में तो नहीं लेकिन उप्शन चार्ट में इसने हमारा stop loss हीट कर दिया है मैं आरे टेलेग्रम ग्रूप में भी अफडेट कर दिया है कि stop loss हीट हो चुका है जनरल यह थोड़ा मालब लग गलत ही हो गय क्योंकि आप देख सकते हैं यह आप यमारी एंट्री थी नीचे अमारा stop loss था उपर का टार्गेट था देखे इसमें तो भी तक stop loss हीट भी नहीं हुआ है इंफेक्ट भी तो cost price के आसपास अल रहा है bank nifty में बट इधर आप देख सकते हैं हमारा stop loss हीट हो चुका है अब क्या करूं मैं देख सकते हैं आप आपके सामने यह जो गी है मैं आपको एक काम करता हूँ रीजन बताता हूँ यह ट्रेट का काफी क्लियर है देखो यहां से लेखे market नीच आया single bottom बनाया उपर गया double bottom बनाया double bottom चार्ट पैटन मैंने आपको एक वीडियो में बताया था technical analysis की उसके बाद यहां पर हमारा trade लेना बनता ही है जो हमने लिया ठीक है double bottom के इसाफ से बट एक गलती हम से यह भी हुई आज मैं बताता हूँ आपको वैसे तो stop loss नहीं ही टुआ है बट एक गलती है हो गई कि हमने entry थोड़ी कह सकते है जल्दी ले ली या थोड़ा देखो यह Fibonacci retracement tool है यह बताता है कि क्या-क्या levels पे market support या resistance ले सकता है तो देखो मैं mark करके द resistance ले लिया और हमारी entry वी तो उसके candle पहले ही हुई थी जिदर से इसने resistance लिया बट मैंने यह tool लगाया नहीं था तो मेरा ध्यान नहीं था इस चीज में तो आप देख सकते हैं यह जो line है exact उधर ही price आया हमारा अधर से नीचे आना चालू कर दिया हूँ ने चांसिस अभी भी है कि यह वापस reversal मारके उपर जा सकता है बट अभी मैं अगर trade वापस से भीजूंगा तो वह over trading हो जाएगी over trading अपन को करनी नहीं है because अगर अभी loss हुआ तो फिर frustration चड़ेगा दिमाग पर उससे अच्छा अगर profit होता है तो कोई बात नहीं जाने दो वैस ग्रूप में mention कर दिया है देखता हूँ अगर upside जाता है तो मैं आपको फिर से बताऊंगा guys जिसका डरवा हुआ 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 आप देख सकते है price आप दिखो कहां तक चला गया है 179 का high बना चुका है price हमारा यहां पे 26 का low बनाया उसके बाद आप देखो 179 का high बना चुका है price इसका मलब यही था कि हमारा trade एकदम perfect था हमारा analysis एकदम perfect था but गलती हमसे यह हो गई कि हमको हो सकता तो FI जो Fibonacci retracement था उसके बाद उसके break होने पर लेना चाहिए था entry या तो फिर futures में ले लेना चाहिए था because Thursday है Thursday के दिन premium decay होता ही है and अभी तो ending time में आप देख सकते हो ना धाई वजे तो हमने trade लिया था याने के premium पूरा decay होना ही था तो आप देख सकते हो य मैं आपको दिखाता हूँ देखो हमारा तो यह यह वाली candle में stop loss इट हो गया जबकि यह तो बहुत दूर है stop loss है हमारे आप देख सकते हो देखो यही एरिया में हमारा stop loss इट हो गया मरब हमारा analysis perfect था बट premium decay की वज़ए से अपन थोड़ा mark आ गये otherwise देखो target आपकी आँखो के सामने अची हो है देख सकते हैं आप यह मैंने ग्रूप में भी सबको बता दिया है तो चलता रहता है ट्रेडिंग में कोई दिक्कत नहीं अगर आपको भी premium चैनल जोइन करनी है तो description में मैंने details दे रखिए एक बार पढ़ लेना free join कर सकते हो आप